जीत और कृष्णा के लिए आज सबसे बड़ा दिन है क्यूंकि आज जनमास्टमी है और इस मौके पर जीत हर बार कानहाजी बना करते हैं लेकिन इस बार जीत नहीं बलकि शिव और गोपी बनेंगे कानहाजी और राधिका इसलिए कृष्णा उनके कपड़े तयार कर रही है रही है मुष्णा कर देखू देख पर cambi नाहीं पर जैसे ही अम्मा यहां आती है तो यह सब देख कर चौक जाती है और कृष्णा से क्या कहती है कि आप खुदी सुन लीजिए दिरसल कृष्णा पूरी रात सोती नहीं है बलकि अपने बच्चों के लिए कपड़े तयार करती है लेकिन जब यह कपड़े लेकर वो शिव के पास जाती है तो शिव कुछ भी बोलते नहीं है क्योंकि शिव अभी भी गौरी के वश में है इसलिए हर कोई शिव को लेकर परिशान है और शिव वहां से निकल जाते हैं तभी गोपी भी शिव के पीछे-पीछे उनका हाल पूछने चली जाती है अब देखना होगा क्या क्रिशना समझ पाएगी शिव के इस हालत की वज़े है And for more such telly down updates Stay tuned with Jesh Shobiz